जय सत्य ओम सिद्धाय नमः। आज का विषय है पूर्वजन्म की अवधूत अवस्था और भगवती मीनाक्षी काली सिद्धावस्था दर्शन। ये श्री सद्गुरु बोध पुस्तक का अप्रकाशित लेख है, जिसे मैं शुभम तेवतिया भक्तों के लिए अपनी आवाज़ में पढ़ रहा हूँ। ये भी अस्सी के दशक की घटना है, जब मैं रुक रुक कर एक समय में ही घंटों त्राटक करते हुए, विशेषकर शांभवी मुद्रा यानी अंतर्बहिर एकाग्रता से उत्पन्न केवल मन शक्ति से ध्यान करने का स्वतः अभ्यास करता था और सामाजिक संपर्क तो मैंने विशेष बहुत कम कर रखा था। जहाँ बैठता केवल धर्म अध्यात्म चर्चा ही मेरा विषय होता था। तब फरवरी की प्रातः मुझे ये दर्शन हुए कि मैं उत्तर भारत के किसी गांव में अपनी ननसाल में हूँ, वहीं मेरा जन्म और पला बड़ा हूँ। तब लगभग पंद्रह साल का लड़का हूँ और वहाँ से किसी लड़के की बारात कर्नाटक प्रांत में तय और जाने की तैयारी हुई है। तब परिवार की कोई महिला मुझसे कह रही है कि अपनी इन दोनों बहनों को अपने संग ले जाना, वे मेरी सगी बहन नहीं हैं, मैं उन्हें अपने संग ले जाना नहीं चाहता, पर ले जाना पड़ा। पुराने समय की बस टाइप की सवारी है जिसमें हम गए हैं। तब देखा हम वहाँ पहुँच गए तो जहाँ रुके हैं वहाँ विशाल और ऊंचा सदूर तक बना प्राचीन कर्नाटक शैली का प्रसिद्ध मंदिर स्पष्ट दिखाई दे रहा है। सब उतरे वहाँ की पोशाक पहने श्वेत वस्त्रधारी एक बड़ी रौबीली मूछों वाला व्यक्ति वहाँ सबका बहुत से व्यक्तियों के साथ स्वागत कर रहा है। मेरे साथ जो मेरी आयु की कन्याएं हैं उनसे मैं बोला, चलो मंदिर चलते हैं, वहाँ एक प्रसिद्ध तालाब है, उसमें स्नान करूँगा। वे बोली चलो। फिर हम वहाँ पहुँच गए। मंदिर के सामने वो विशाल तालाब स्वच्छ जल से भरा, जो पत्थरों के चौकोर घाटों से नीचे उतरती पत्थर की सीढ़ियों से बना है, जिसे देख मैं उन दोनों लड़कियों से बोला कि पहले मैं स्नान कर लूँ तब तुम नहाना, और मैं उसमें कूद पड़ा। तो नीचे तल की ओर देखा कि वहाँ से एक कुत्ता और एक बुढ़िया मेरी ओर तैरती हुई आ रही है, और जैसे वो मन शक्ति से अपने कुत्ते से आदेश दे बोली, इसे पकड़ो, ये बहुत वर्षों बाद आया है। उस कुत्ते ने मेरे पैर पकड़ने की जैसे ही कोशिश की, मैं उसे लात मार पानी से बाहर आ गया और तेजी से लड़कियों से बोला, चलो यहाँ कोई बड़ी शक्ति रहती है। और चलते हुए जैसे मुझे उस तालाब में स्नान करने से अपनी पूर्वजन्म की स्मृति आती जा रही है, तब मैं बोला, देखो मैं दूसरी ओर देख कर चलूँगा, यहाँ लोग मुझे जानते हैं, वे मुझे नमस्कार करते रोकने की कोशिश करेंगे और मैं उनका नमन नहीं लेने का और न पहचानने का यत्न करूँगा।
तो वे लड़की मेरे दाएं बाएं चलते हुए देख रही हैं कि सच में लोग इन्हें नमन कर रहे हैं, जैसे बड़ी श्रद्धा रखते हों। और मैं उस विशाल मंदिर की चोटी तक बनी अनेकों दिव्य मूर्तियों को देखता हुआ चलता हुआ वहीं पहुंचा, जहां बारात के लोग मिले और उस क्षेत्र के लोग मुझसे और लड़कियों से खाना खाने को कह रहे हैं। तो मैं बोला, लड़कियों तुम खा लो। इसके उपरांत दृश्य बदलता है। हम सब उस बस जैसी सवारी में हैं, कुछ बैठे कुछ खड़े, सभी बातें कर रहे हैं। तो एक खड़े व्यक्ति के पीछे खड़े अपरिचित व्यक्ति ने उसकी जेब से पैसों की थैली निकाल चुरा ली। तभी उसने उसे पकड़ लिया। वहाँ विवाद बढ़ा तो पास ही पुलिस चौकी थी। बस टाइप की सवारी वहाँ रोकी गई। बहुत पुराने तरीके के कपड़े पहने पगड़ी वाले पुलिस दरोगा और सिपाही आए। वे जाने नहीं दे रहे हैं। तब लड़की वाले भी आ गए तो वो पुलिस वाला कुछ धन मांग रहा है, बाराती दे नहीं रहे और लड़की वाले के आदमी धन लेने गए हैं। सभी परेशान हैं और शाम होती आ रही है। ये देख वे लड़कियां मुझसे बोली, हम यहाँ शाम को नहीं रुकेंगी, कुछ करो और तुम अपनी अवस्था में क्यों नहीं आ जाते हो। उन्होंने दो बार यही कहा। तीसरी बार सुन मैं बोला, आ जाऊं? वो बोली हाँ। फिर बोला, आ जाऊं? वो प्रबलता से बोली हाँ। और मैंने अपने वस्त्रों को उतारने की कोशिश करते में बड़ी जोरों से घोष किया, अलख निरंजन, और मेरे वस्त्र उड़ गए। उनके स्थान पर मैं सांवले रंग का कुछ जटाजूटधारी दिगंबर त्रिपुंडधारी भस्म लपेटे एक रुद्राक्ष की माला गले में पड़ी है, वैसी अवस्था में आते ही वे दोनों लड़कियां अदृश्य हो गईं और सब चारों ओर लोग स्तब्ध से हो देख रहे हैं, ये क्या हुआ। तब मैंने उस दरोगा से कहा, तुझे धन चाहिए, ये ले। कहते ही आकाश से सोने के आंवले बरसे। वो उन्हें देख घबराया। मैं बोला, नहीं तुझे तो नकदी चाहिए, अलख निरंजन। कहते ही नकदी नोटों की गड्डियां बरसी। उसने चमत्कृत और डरते हुए उसे उठाने को मेरे कहने पर उठाते हुए पास एक पनवाड़ी की दुकान पे देते बोला, तेरा मेरा हिसाब बराबर। और लोगों से बोला, आप जाओ। मैं उन लोगों से हाथ का इशारा करते जाने को कहता कि मैं अब यहीं रहूँगा। वापस उस विशाल मंदिर की ओर लौट चला। वहाँ कीर्तन की आवाज़ आ रही है। वहाँ बड़े द्वार पर पहुंचकर मैंने बड़ी जोरों से हुंकार की है, जिसे सुन सबका कीर्तन रुक गया और सब बोले, कौन है ये विघ्न डालने वाला बाबा? वे उठ मेरी ओर आ रहे हैं। मैं पलटा और वहाँ से नीचे उतरने की सीढ़ियों के मध्य में एक सीधा रास्ता कुछ भारी वस्तु चढ़ाने के लिए बनाया हुआ था, ताकि वहाँ से खींचकर वस्तु को ऊपर लाया जा सके। तो मैं वहाँ से नीचे उतरा।
तो देखा एक प्रारंभिक तरीके की बनी साइकिल वहाँ पड़ी है। उसे देखते कुछ लोग चर्चा कर रहे हैं कि इसे इसी रपटने वाले स्थान से बहुत पहले किसी ने चलाकर सीधा ही चढ़ा दिया था, तब से आज तक कोई इसे चढ़ा नहीं पाया, तब से ये यहीं पड़ी है। ये सुन मैं बोला, इसमें क्या है, चल मेरे साथ, एक व्यक्ति इस पर आगे बैठ। ये कह एक व्यक्ति आगे बैठाया और मैंने श्वास खींच प्राणायाम कर कुंभक किया और मन शक्ति से प्राण शक्ति को अपने पैरों सहित सारे शरीर में प्रवाहित करते उसको चलाते हुए सहज में ही ऊपर चढ़ा, वहाँ जा छोड़ा, जिसे देख मेरे पीछे मंदिर से आ रही भीड़ रुक गई और भीड़ आपस में खुसर पुसर करती कह रही है, ये तो कोई योगी है। मैं सीढ़ियों से नीचे उतरता सुनता हूँ कि दोनों ओर खड़ी भीड़ में से कुछ लोग कह रहे हैं, अरे इन्हें प्राणायाम के साथ योनि मुद्रा सिद्ध है और भी योग मुद्राओं के मुझमें लक्षण कहते चर्चा हो रही है। ये सुन तब मैं हंसकर अपने पीछे को कुछ पलटते हुए सीधे हाथ के इशारे से किसी को दिखाता हुआ बोला, अरे नहीं, ये मेरा नहीं, ये तो उसका चमत्कार है। तो पीछे ऊपर सीढ़ियों पर मेरे सहित अन्य सभी जहाँ साइकिल पड़ी छोड़कर आया था वहाँ को देखते हुए जो दर्शन हुए वो अद्भुत थे। वहाँ सांवले सलोनी रंगत की दिव्य प्रकाशित आभायुक्त सामान्य कुछ बैंगनी रंग की साड़ी और वस्त्र पहने बहुत कम आभूषणों से सज्जित भगवती काली मुझे इस भाव से देखती हुई अपनी ठुड्डी पर उल्टा हाथ अपने अर्ध मोड़े उल्टे पैर पर रख सीधे पैर को घुटने से मोड़े ऊपर उठी मुद्रा में अर्ध पालती मारे आराम मुद्रा में अपने उल्टे हाथ की ओर ही अपने पास खड़क भूमि पर रखे बैठी मुझे निहारती कि जैसे उनका प्रिय खेल रहा हो और वे उसका खेल देख मुग्ध हों। ये दिखा जिसे देख सब अचंभित से हैं। उन्हें छोड़कर मैं पलटकर आगे चल दिया हूँ। आगे दृश्य बदलता है कि एक बड़े रमणीक वृक्षों आदि से भरे स्थान पर एक कुटी भी थी और वहाँ मैं अनगिनत स्त्री और पुरुष भक्तों से घिरा खुले स्थान में खड़ा हूँ। भक्त अपने मनोरथों की पूर्ति को मेरी ओर देख रहे हैं और मैं निर्विकार भाव से आकाशमंडल को देखता हुआ प्रकृतिस्थ हूँ। यो उनकी बिन मांगे उनके अपने अपने स्थानों पर मनोकामना पूरी हो रही है, ऐसा भी देख रहा हूँ। और तभी मैंने कहा, मैं अब चलता हूँ, और वहीं विलीन हो गया। यो इससे मेरी इधर चैतन्यता आती गई और आंखें खुल गईं। तब मैंने भविष्य में अनेक बार के दर्शन शास्त्रों आदि के चिंतनों और योग अनुभवों के चिंतन किए और निम्न ज्ञान पाया कि ये दो कन्याएं देवी सखी जया और विजया थी, जो मुझे समय आने पर अपने पूर्व भाव में आने को प्रेरित कर मुझमें ही लीन हो गईं। तथा योनि मुद्रा विभिन्न मतों में विभिन्न प्रकार से मुद्रा बताई है, जिसमें यहाँ जो मुद्रा है वो आज्ञा चक्र में जब कुंडली चढ़कर स्थिर हो जाती है तब सर्व इच्छा, सर्वक्रिया और सर्वज्ञान एक हो जाता है। तब बहिर और अंतर्दृष्टि एक होकर स्थिर हो जाती है। तब त्रिकाल एक हो वर्तमान बन सिद्ध हो जाता है। यो तब एक ही ज्योति आकार की ऊर्ध्व आंख की प्राप्ति होती है जिसे त्रिनेत्र कहते हैं। यही योनि मुद्रा सिद्धि है और यही जिस इष्ट भाव को रख जब ध्यान कर सिद्धि प्राप्त की होती है उसी के दर्शन प्राप्त होते हैं। इसलिए ये जो काली माँ के दर्शन हुए ये ही मुद्रई में एक आंख वाली पार्वती रूप मीनाक्षी देवी हैं, जो सांवले रंग की देवी स्वरूप हैं और अलख निरंजन शिव स्वरूप अवस्था प्राप्ति का अंत घोष है, जिसमें स्वयं को अखंड विश्वात्मा स्वरूप में स्थिति प्राप्त होने पर अपनी सामान्य से सार्वजनिक मनोइच्छा की पूर्ति हेतु केवल वरदाई घोष मात्र किया जाता है। तब छोटी से बड़ी इच्छा की मनवांछित पूर्ति स्वयं महाइच्छा में सम्मिलित होकर प्रत्यक्ष दर्शित होती संपूर्ण और स्थायी होती है और निर्विकार भाव में अंत तक रहना और वही विलीन हो जाना अपने में ही स्थित त्रिकाल के मध्य स्थिर और स्थित हो जाना होता है, ताकि समय अनुसार जब पुनः कोई जागतिक लीला इच्छा होगी तब पुनः कहीं और प्रकट यानी जन्म लेना होता है। तब भी मैंने पाया कि किसी ने भी आत्ममुक्ति की दिशा में कोई साधनागत इच्छा व्यक्त नहीं की कि मुझे ऐसी अवस्था प्राप्त हो। जय सत्य ओम सिद्धाय नमः।